नमस्कार दोस्तों गरी नीचर चैनल पर आपका एक भार फिर स्वागत है दोस्तों यह मेरे एडिनियम की सीद्लिंग्स है जो मैंने सीड़ से तियार करी थी और अब यह ट्रांस्प्लांट करने के लेव हो गई है और इसलिए मैं इनको ट्रांस्प्रांट करने के लिए ये 0.5 विश्वाइकव पॉट्स हैं आप देख सकते कह Hello पॉट्स है और ये मेरे को 20 रुपीज के आसपास मेरे को एक पॉट्स पढ़ा यह और तो में यह 20 पॉट्स लेगा है रहूं 400 के और यह पॉटिंग मिकस के लिए खर्श त्यार क्या हुआ है यह मेरा सिंद रहे बोड सिंद यस 60%मय पुछिंच इसे में इसमें लिया है 15 पर्शन्ट-15 पर्सेंट में इसमें यहलिव मोल्ड है और 15 प्रसेंट ह्य इसमें बोक पीट और बाकी 20 परशन्ट के जो निस्रन है वो मेरा ये काव डंग नीम खली और ये बॉन मी तो मैंने इस में टोटल छहाइटम ली हैं और इनी को अब मैं च्छितरह से मिक्स कर दूँगा कि अब ये हमारा स्वाइल मुक्षर इसका तयाब हो गया है एडिनियम प्लांट्स को ट्रांस्प्लांट करने के लिए और अब हम इसको ट्रांस्प्लांट करेंगे यह अपने जितने भी पाॉर्स हैं इस तरह से ये पत्थर के छोटे टुकडों से हमने ये कवर कर लिया है इसको फिल करेंगे पहले हम इसको थोड़ा सा कवर करेंगे एक पॉड़िंग स्वाइल से उसके बाद हम अपने इस प्लांट को इस तरह मैं से बाहर निकालने का तरीका है क्या है आप इसको देखे इसको इस तरह से बाहर निकालेंगे खीचके अगर इसको हमने इस तरह से देखिए इस ते इस को प्रेस करेंगा आप अपका आप डेखिए जाह रूट्स बॉल देखिए आप इस की झाल देखिए अब इस बॉल को इसक司 इस तरह मेंच आप से इसमें लोगाकर और है श्को सुयल मिक्स से हम काफी अच्छी तरह से फस्ट तरवके से देख्या काफी सुंदर तरवा की है वह हमने जितने भी इसकेम निकालने तो इससी समुने नीचे से और करना है एप यह जोनको हे बाते हैं तो यह कि यह प्राद्य को अब हम इसी तरह से अपने सारे प्लांट्स को kam देखरें फिर करेंगे च्छ्छान्ट करेंगे ऑर दोस्तों यह कि इस तरह है मेरे यह सारे 20 प्लांस के आधिंश हो चुके हैं मेरे इन शेर्वे तोर्स में अब सिल्लिंग ट्रेज मेरी खाली हो चुकी है तो दोस्तो अग मैं इन में वाटरिंग तरहँ आगा जिसमें मैं कोटासियम में मिट जोकी मैंने इसमें दो एंपल के आसपस मैंने डिया हुआ है इसको मैं दो लेखर पानी में इसको मिक्स करूंगा अखे तरह से और मिक्स करने के बाद मैं इसको अपनी इंप्लांट्स में डालूंगा क्योंकि कोटासियम हमिट से इसका जो रूट की ग्रोट है वो काफी अच्छे तरह से हो जाएगी जो रूट्स की डिस्टर बहुर क्योंगी वो सही तरह से काम करना चालू कर देंगी और इसमें वाइट र जो हैं आनी चालू हो जाएंगे और इस तरह से अब हम इसको थोड़ा-थोड़ा कि सभी कि पॉर्स में देंगे कि देखे कितनी पॉरस मिट्टी होती है इसका स्वाइल मिक्चर है इसमें पानी गेट के साथ ये नीचे से डेंड हो गया है अब देखे बिलकुल एक दम पिस से ड्रेन आट हो जाता है पानी गेटते के साथ एक सेकड़ के अंदर ही सारा पानी ड्रेने जो से बाहर आप देख सकते हैं कि ये काफी अच्छा स्वाइल मिक्चर है जो कि एडिनियम प्लांट्स के लिए है तो दोस्तों इस तरह से हम अपने सभी प्लांट्स में ये बार्टिंग करेंगे और उसके बाद हम इसको एक गड़ दिन के लिए किसी सेडी एरी में रखेंगे जहां पे इसको इंडिरेक्ट संलाइड मिलती र रहे हैं और दोस्तों आज इनको एक अफ़ता हो चुका है और यह आपके सामने एक अप्टे बात की अपडेट है जब मैंने को एक प्लांट किया था और यह सभी 20 के 20 प्लांट जो हैं पाफि एच्छी तरह से ग्रोग रहे हैं और बिल्कुल स्ट्रेस प्री हैं में किसी त सब्सक्राइब जरूर करें करें अलाओ